तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel UK03 tech। तो यहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आप चाहते हैं YouTube पे काम करना और ग्रो करना, तो यहाँ पे आपको मिलने वाली है ढेर सारी इन्फॉर्मेशन अबाउट YouTube में कैसे ग्रो करना है, किस तरह से आप अकाउंट बनाएंगे। तो जो आज का टॉपिक है, जो बहुत सारे लोग मिस्टेक करते हैं YouTube पे अकाउंट बनाना, अकाउंट किस तरह से बनाना है, जिस जो मिस्टेक करते हैं उसी पे हम बात करने वाले हैं और कैसे एक YouTube अकाउंट बनाएं। शुरू से स्टार्टिंग से मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या आपको करनी है, को, कौन सी ऐसी सेटिंग्स है जो आपको करनी है जिससे कि आपका YouTube channel ग्रो हो और एक परफेक्टली वो बन के आए आप लोगों के सामने। तो वही चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ आज की इस वीडियो में। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं, स्टार्टिंग में YouTube अकाउंट खोलते हैं नॉर्मली अपने फ़ोन से और फटक से उसमें ना वीडियो बस पोस्ट करते रहते हैं, बट वो एक सही तरीका नहीं है। सही तरीका है कि आपको जो उसमें सेटिंग्स करनी है, जो मेन सेटिंग्स करनी है वो बहुत ज़रूरी है। तो वो सेटिंग्स आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो में कि वो सेटिंग कौन-कौन सी है जिसको करके आप अपने YouTube channel को ग्रो कर सकते हैं और जो सही तरीका है YouTube पे काम करने का। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको अपना एक चैनल खोलना है और आपका ये पहला चैनल है जो आप YouTube पे काम करने की सोच रहे हैं और पहला चैनल बनाना चाह रहे हैं, तो मेरे को फॉलो करिए आप, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपना चैनल क्रिएट कर सकते हैं YouTube में, वो भी अपने फ़ोन से। तो मैं आपको करके दिखाऊंगा, सेम चीज़ आपको फॉलो करनी है, जो जो मैं बताऊंगा वो सेटिंग्स आपको अपने YouTube अकाउंट में फॉलो करनी है, तो आपको इजीली आप भी यहाँ पे एक अच्छा सा अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। बट उससे पहले पता नहीं अब बहुत लोगों ने आपको बताया नहीं बताया, जो मेरा एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अगर आप एक YouTube अकाउंट पहले बनाने जा रहे हैं तो प्लीज़ एक बार बैठ के एक अच्छा सा उसका नाम सोच लीजिए और नाम आपका कुछ ऐसा होना चाहिए जो YouTube में पहले ना हो, सो वो आपको जल्दी ग्रो करने में मदद करता है, क्योंकि उस नाम का कोई चैनल नहीं होगा तो अगर वो सर्च भी करेंगे तो आपका चैनल वहां पे आएगा और आपका चैनल जल्दी से सर्चेज में आने लगेगा। जैसे आप अपना कभी चैनल बनाते हैं तो उस नाम से बहुत सारे चैनल होते हैं, तो आपका चैनल उतनी जल्दी सर्च में नहीं आता है क्योंकि बहुत सारे पहले लोग वो नाम लेके बैठे हैं। तो मेक श्योर कि एक ऐसा नाम रखें, एक ऐसा हैंडल रखें पहले से सोच के कि जैसे आपको हेल्प मिले, वो सर्चेज में जल्दी आ जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो आप नाम सोच लीजिए, बाकी का मैं आपको अकाउंट बना के दिखाता हूँ अपने मोबाइल से कि किस तरह से आप अकाउंट बना सकते हैं। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन में चलते हैं, क्या-क्या सेटिंग आपको करनी है वो इस वीडियो में बताते हैं। अगर उससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरी वीडियोस को देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon, ताकि सारी की सारी अपडेट आपको मिलते रहे। नई नई जो भी आएंगी बहुत सारी चीज़ें मैं शेयर करूंगा आपके साथ, तो वो आपके साथ आपको मिलती रही। तो अपने जो भी YouTube में काम करना चाहता है, जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं YouTube में, प्लीज़ उनके साथ भी शेयर करना ताकि वो भी जो अपना पहला अकाउंट बनाए वो एकदम परफेक्ट हो और वो ग्रो करे। तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जो भी लोग YouTube पे काम करना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूँ वो सेटिंग्स क्या-क्या हैं जिससे कि आप अपने YouTube को अकाउंट बना सकते हैं और ग्रो भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हम आ गए हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पे। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अपनी YouTube ऐप को खोल लेना है। तो हम अपनी YouTube ऐप को खोल लेते हैं। तो जैसे ही हम YouTube ऐप को खोलेंगे तो यहाँ पे ऊपर जाना है हमें, यहाँ पे ऐड अकाउंट का ऑप्शन आएगा। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे ऐड अकाउंट में क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम यहाँ पे ऐड अकाउंट में क्लिक करेंगे तो चेकिंग फॉर इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, तो थोड़ा सा वेट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे आ चुका है। तो हमें नया अकाउंट क्रिएट करना है हमारे YouTube channel के लिए। तो हम क्रिएट अकाउंट में क्लिक करेंगे। क्रिएट अकाउंट में जैसे क्लिक करेंगे आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, फॉर my self और या बिजनेस। तो हमें अपने खुद के लिए खोलना है तो हम my self में क्लिक करेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। सॉरी, नेक्स्ट नहीं करेंगे, नेक्स्ट हमें नाम डाल के करना है। तो यहाँ पे हम अपना नाम डाल लेंगे। तो नाम डाल देता हूँ मैं, अपना मैंने नाम यहाँ पे डाल दिया है। तो यहाँ पे हमने नाम डाल दिया। नाम डालने के बाद हमें नेक्स्ट कर देना है। तो नाम डालने के बाद जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो आपको डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए आएगा। तो यहाँ पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए। तो नाम डालने के बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए बोलेगा, तो आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। साथ ही साथ वहाँ पे जेंडर डाल देना है, जो भी आप हैं, लड़का या लड़की, तो आप यहाँ पे अपना जेंडर भी डाल देना। तो हम यहाँ पे डाल लेते हैं और जेंडर में हम सेलेक्ट कर लेते हैं मेल, और उसके बाद हमें नेक्स्ट कर देना है। तो आप जैसे ही नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी चुनने के लिए आएगा कि आपको अपनी ईमेल आईडी सेलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ अपनी ईमेल आईडी। तो यहाँ पे मैं एक ऐसे ही email ID your tech zero zero seven, तो your tech zero zero seven मैं करता हूँ। फिर हमें नेक्स्ट में करना है। So this that user name already taken. तो अगर आपको वो नेम uh, नहीं मिल रहा है तो कुछ नहीं करना है। तो मैं एक ज़ीरो और बढ़ा देता हूँ, ट्रिपल ज़ीरो सेवन कर देता हूँ। मे बी ये अगर फ्री हो तो ये मेरे को मिल जाएगा। तो हाँ, तो ये मेरे को मिल गया है। तो मेरा जो ईमेल आईडी बन गई है वो your tech zero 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 seven बन गई है, ट्रिपल ज़ीरो सेवन बन गई है। तो अब आपको पासवर्ड डालना है। तो पासवर्ड में एक चीज़ ख्याल रखेंगे, पासवर्ड हमेशा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखें। तो उसमें आपको अपने नाम के लेटर हैं जो वो भी यूज़ करने हैं, नंबर भी यूज़ करने हैं, ठीक है। तो उसको मिला के आपको एक करना है ताकि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रहे, आपका कोई भी अकाउंट इतनी जल्दी हैक ना कर पाए। तो मैं एक पासवर्ड आपको फॉर एग्जांपल मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो जैसे मैंने कैपिटल आर डाल दिया, कैपिटल आर के बाद मैंने यहाँ पे एक एट the rate use कर लिया। तो कुछ भी आप साइन यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, हैश या कुछ भी। तो उसके बाद मैंने नंबर यूज़ कर लिया एक दो तीन चार, और उसके बाद मैंने एक और वर्ड यूज़ कर लिया एस। तो ये एक पासवर्ड हो गया। तो अगर मैं इसे नेक्स्ट करूँगा, sorry, password must be eight character. तो आपको क्या करना है, आपको तो अब आइए पासवर्ड की बारी। अब आपको पासवर्ड डालना है तो पासवर्ड में आपको क्या करना है, पासवर्ड हमेशा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए ताकि कोई उसे हैक ना कर पाए। तो उसको एग्जांपल के तौर पे मैं आपको एक बता दे रहा हूँ कि आपको किस तरह के पासवर्ड रखने चाहिए। तो पासवर्ड में लेटर भी होने चाहिए, नंबर भी होनी चाहिए और जो न्यूमेरिक कीज़ होती हैं वो भी होनी चाहिए, जैसे स्टार, हैश, तो इस तरह के कुछ आपको वो यूज़ करने हैं। तो सबसे पहले आपको मैं, जैसे मैं बता रहा हूँ, मैं कैपिटल एस यूज़ कर ले रहा हूँ तो और उसके बाद मैं एट द रेट यूज़ कर ले रहा हूँ और उसके बाद नंबर यूज़ कर ले रहा हूँ एक दो तीन चार पाँच छः, छः तक का मैं नंबर यूज़ कर ले रहा हूँ और उसके बाद मैं एक कैपिटल सॉरी स्मॉल are लगा देते हैं। तो दिस इज़ माई पासवर्ड, तो ये मेरा पासवर्ड है और इसे नेक्स्ट कर देते हैं। तो ये हो चुका है नेक्स्ट। और अब देखिए आपको ऐड फ़ोन नंबर के लिए आ रहा है, आपको कुछ नहीं करना है, यस I am इन करना है। यहाँ पे आपको नीचे आके और यहाँ पे आपको आगे देख लेना है, this is your email ID, जो आपकी मेल आईडी होने वाली है your tech, जैसे मेरी है your tech triple zero seven at the rate Gmail dot com. तो ये अब मैं नेक्स्ट कर दूंगा। नेक्स्ट के बाद आपको प्राइवेसी एंड टर्म्स का एक पेज आएगा, आपको कुछ नहीं करना है, इसे स्क्रॉल करना है और नीचे से I agree पे क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पे I agree पे क्लिक करता हूँ। मैंने I agree पे यहाँ पे क्लिक कर दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो थोड़ा सा ये वेट ले रहा है और गूगल सर्विसेज और हमारा अकाउंट बनने जा रहा है। तो गाइज हमारा ईमेल आईडी बन चुकी है, जिससे हमें अपना YouTube channel क्रिएट करना है और ये डायरेक्ट हमें रीडायरेक्ट कर देगा उस पेज में। अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऊपर आपकी जिस आईडी आपने बनाई है वो यहाँ पे आ गई है, जैसे मेरी आ गई है your tech zero zero seven. तो आपको अब क्या करना है, आपको यहाँ पे आपको दिख रहा है your channel, आपको इसे यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा नीचे क्रिएट अ चैनल। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आपको यहाँ पे से अपना नेम चेंज करना है तो आप यहाँ से अपना चैनल का नेम करना चाहते हैं जिससे आप जाने जाएं। तो मैं एक बार यहाँ पे देख लेता हूँ, मैं नाम डाल देता हूँ your tech zero zero seven. तो आप ये यहाँ पे भी चेंज कर सकते हैं, अंदर भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और क्रिएट अ चैनल पे आपको क्लिक कर देना। पिक्चर आपको लगानी है तो आप यहाँ से भी लगा सकते हैं, अंदर से भी लगा सकते हैं। तो मैं आपको अंदर से लगा के दिखा दूंगा। पिक्चर बैन, जो भी आपका चैनल का बैनर होगा वो सारी चीज़ें मैं आपको अंदर से लगाना बता देता हूँ। अब यहाँ पे क्रिएट अ चैनल पे आपको क्लिक कर देना है बस। तो हमने यहाँ पे जैसे ही क्रिएट अ चैनल पर क्लिक करा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सब कुछ आपका क्या चैनल क्रिएट हो गया। This channel does not exist यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है।
देखिए तो अब आप अगर देखेंगे तो आपका चैनल क्रिएट हो चुका है। So this is my channel जो मैंने आपको एग्जांपल के तौर पे बताया, your tech zero zero seven. और यहाँ पे देखिए ये बहुत सारे लोग ये चैनल इस तरह से बना देते हैं। तो यहाँ पे के बाद ही मेन काम शुरू होता है, जो आपकी सेटिंग्स हैं, जो मेन सेटिंग है वो इसी के बाद शुरू होती है। ये ऑलमोस्ट सारे लोग बना देते हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। बट अब आपको जो मेन काम करना है, जो आगे की सेटिंग है, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको क्या-क्या करना है, तो देखते रहिए। तो यहाँ पे से अब आपको क्या करना है, पीछे आ जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र में। तो दोस्तों अब हमें आ जाना है अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र पे या जो भी ब्राउज़र आप यूज़ करते हो, तो वहाँ पे आपको सर्च मारना है studio dot YouTube dot com. तो सबसे ऊपर वाला आपको ये सिलेक्ट करना है। आप जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो सबसे ऊपर जो आएगा यूट्यूब स्टूडियो, आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे तो ये आपको आपके चैनल पे भेज देगा जो आपका चैनल बना है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है वेलकम टू यूट्यूब स्टूडियो. तो यहाँ पे आप अब आपका चैनल यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। तो अब वो सेटिंग्स हमने करनी है जो इम्पोर्टेंट है। तो हम यहाँ पे नीचे आएंगे और नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग का एक साइन बना आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही इसमें क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे सेटिंग्स आ चुकी हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन मिल रहा है जर्नल का। तो हमें चैनल सेटिंग में जाना है। तो चैनल सेटिंग में आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन में आपको कंट्री सिलेक्ट करनी है। तो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर देते हैं इंडिया। तो आप जिस कंट्री से हैं वो सिलेक्ट कर देना। तो इंडिया हमने सिलेक्ट कर दिया और यहाँ पे आपको कीवर्ड डालने हैं। कीवर्ड वो चीज़ें होती हैं जो आपके चैनल से रिलेट करती हैं। अगर आपको अपना चैनल सर्च पे लाना है तो जैसे आपके चैनल का नाम कुछ भी है तो वो यहाँ पे आपको डाल देना है। ऐसे कीवर्ड जो सर्च करने पे आपके वीडियो को लिंक करें, आपके चैनल को लिंक करें, तो ये सारी चीज़ें वो होती है। तो यहाँ पे मान लीजिए मैंने फॉर एग्जांपल मैंने अपने चैनल का ही नाम यहाँ पे डाल दिया है, मैं जिस your tech tech, और इसे सेव कर देना। तो आप यहाँ पे बहुत सारे डाल सकते हैं, your tech को अलग-अलग करके या एक साथ जोड़ के, बहुत फॉर एग्जांपल आप ऐसे भी डाल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें कीवर्ड्स वो हैं जो आपके चैनल को सर्चेज में मदद करेंगी। तो आप इसको यहाँ पे कर लेना। उसके बाद हम आ जाते हैं एडवांस सेटिंग में, आपको दूसरा ऑप्शन दिख रहा होगा, एडवांस सेटिंग में आते हैं। तो ये जो सेटिंग है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस सेटिंग्स में आपको चैनल को ये बताना है कि आपका जो ये जो भी कंटेंट आप बना रहे हैं इट्स ये बच्चों के लिए नहीं है, ये 18 साल के ऊपर लोगों के लिए है। तो बच्चों के जैसे अगर आपने yes this channel as made for kid अगर आपने सेलेक्ट कर दिया तो ये सिर्फ बच्चों को रिकमेंड होंगी आपकी वीडियोस, ठीक है। और इस पे लोग कमेंट भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि उसमें कमेंट करना अलाउ नहीं होता। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है नो Set this channel not as a made for kid, ये तो ये चैनल जो आपका है ये मेड फॉर किड नहीं है, तो ये सारे लोगों को दिखेगा, जो भी पब्लिक है उन सभी लोग को, अठारह साल से ऊपर वालों को दिखेगा, पर्टिकुलर बच्चों के लिए नहीं है। तो ये आपको सिलेक्ट करना है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट सेटिंग है ये। और उसके बाद फीचर्स एलिजिबिलिटी यहाँ पे आपको चल जाना है। तो अब यहाँ पे आप देखोगे स्टैंडर्ड फीचर्स इनेबल है ये, और जो ग्रीन ग्रीन है वो इनेबल है। आपको ये दो और एक्टिवेट करने हैं, तो आपको यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, अपना फ़ोन नंबर डाल देना है। तो यहाँ पे आप अपना फ़ोन नंबर डालेंगे तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा। तो यहाँ पे आप अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट है, तो यहाँ पे आप अपना फ़ोन नंबर डाल देना, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे फ़ोन नंबर डालोगे तो गेट कोड में जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके पास एक कोड आएगा जो आपको इसमें डाल देना होगा, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, आप कर लेना। मैं इसे पूरा कंप्लीट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऑब्वियसली मेरा चैनल बना हुआ है, आप देख सकते हैं जो मेरा चैनल है, मेरा ऑलरेडी चैनल है, तो मैं ये खाली आपको एक एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, तो आप इसे ये मत करना। तो हम आ जाते हैं, पीछे आ जाते हैं। आप यहाँ पे आएंगे तो एक ही आपकी सेटिंग है, उसके बाद एक आपको एडवांस फीचर्स दिख रहा होगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपका वेरिफिकेशन के लिए है कि ये चैनल आपका ही है। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारी चीज़ें इससे एक्टिवेट होती हैं, जो उससे एक्टिवेट होता है उससे आपके देखो क्या क्या एक्टिवेट होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर आप देखेंगे वीडियोस लॉन्गर देन पंद्रह मिनट से ज़्यादा आप डाल सकते हैं, कस्टम थंबनेल, लाइव स्ट्रीमिंग, तो ये चीज़ें आप कर सकते हैं। कस्टम थंबनेल वो चीज़ें होती हैं जैसे आ, आप अपना थंबनेल बना के लगाना चाहते हैं कुछ, ठीक है। बहुत सारे आपने देखा होगा, अगर किसी का YouTube channel आप खोलते होंगे तो बहुत सारे वहाँ पे जो आगे की फोटो होती है पहली, जैसे खोल के आप जाते हैं कि यार ये इंटरेस्टिंग है, लेट्स क्लिक दिस वीडियो, और उस वीडियो पे जाके आप क्लिक कर देते हैं, तो जितना इंटरेस्टिंग आपका थंबनेल होगा उतने ज़्यादा लोग अट्रैक्ट होंगे आपकी वीडियो की तरफ। तो अगर आप ये अपना मोबाइल नंबर यहाँ रजिस्टर्ड कराते हैं तो तभी आप यहाँ पे कस्टम थंबनेल लगा सकते हैं, ठीक है। तो एक ये हो गया, और सेकंड में देखिए यहाँ पे आपको कितनी सारी चीज़ें मिल रही है, यहाँ पे create more live streaming daily, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो इसमें आपके पास ऑप्शन है वीडियो वेरिफिकेशन, वैलिड आईडी या चैनल हिस्ट्री। तो वीडियो वेरिफिकेशन आप कर लेना यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे ही आप नंबर यहाँ पे रजिस्टर्ड करेंगे उसके बाद आपका ये तीसरा स्टेप आएगा, तो वीडियो वेरिफिकेशन करना है यहाँ पे, ये जरूर कर लेना आप अपने उसमें। वीडियो वेरिफिकेशन में कुछ नहीं है, आपको वीडियो वेरिफिकेशन सेलेक्ट करना है, उसके बाद एक मेल जाएगा आपकी ईमेल आईडी में, आपको वहां पे जाके वीडियो वेरिफिकेशन कर लेना है। कुछ नहीं करना है, आपको कैमरे के सामने अपने फेस को ऊपर नीचे करना है और वो वीडियो वेरिफिकेशन थोड़ा सा टाइम लेगा आपको, वो लोग आपको, आपने जो वीडियोस भेजी है उसे देखेंगे और उसके बाद आपका चैनल यहाँ पे ये फीचर्स भी आपका अनेबल हो जाएगा और ये चैनल आपका आगे बढ़ जाएगा। तो इस वाली सेटिंग को हम सेव कर लेना यहाँ पे से, ठीक है, सेव करना ना भूलें। उसके बाद हम यहाँ पे आते हैं, सेटिंग्स में और आप देख लेते, अब देख लेते हैं यहाँ पे अपडेट डिफ़ॉल्ट्स। तो यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन है, अगर आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखना है अपनी वीडियो का तो यहाँ पे आप अपना डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं जो ऑटोमेटिकली हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपका आ जाएगा। तो यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। विजिबिलिटी में यहाँ पे आप अगर आप कभी भी वीडियो बना रहे हैं तो उसमें विजिबिलिटी पहले आप अनलिस्टेड करें उसे, ठीक है, अनलिस्टेड करके उसे अपलोड करें, उसके बाद ही उसे पब्लिक करें। तो यहाँ पे अगर आप अनलिस्टेड कर देंगे तो अनलिस्टेड से क्या होगा, वो आपकी वीडियो बन के आपके चैनल पे अपलोड हो जाएगी, बट आप उसे बाद में देख के पब्लिक कर सकते हैं, ठीक है। और नीचे आ जाते हैं, यहाँ पे ऐड टैग का ऑप्शन है। तो टैग आप वो चीज़ें हैं जो आपके चैनल्स में आपकी वीडियो के लिए आप यूज़ करते हैं। तो टैग यहाँ पे आप अपने चैनल का नाम डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जैसे मैं अपने चैनल का नाम डाल सक देता हूँ UK03 tech, और यहाँ पे कुछ खास कीवर्ड आप डाल सकते हैं जो हमेशा आप अपने वीडियोस में यूज़ करें। बाकी आपको वही टैग यूज़ करने हैं जो आपकी वीडियो से रिलेट करते होंगे, रेलेवेंट टैग यूज़ करने हैं ताकि आपकी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आगे जाए। तो इसे यहाँ पे आपने टैग डाल लिया। अब एडवांस सेटिंग में जाएंगे तो एडवांस सेटिंग में आपको एक यहाँ पे ऑप्शंस दिखेगा। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कैटेगरी, तो कैटेगरी ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है कैटेगरी की, आप किस फील्ड में वीडियो बना रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा उन्हीं लोगों को आपकी वीडियो जाएगी जो ये देखना चाहते हैं। जैसे कार एंड बाइसिकल का आप रिव्यू करते हैं तो उसका कर सकते हैं, कॉमेडी करते हैं कॉमेडी की वीडियो बनाते हैं तो कॉमेडी वाला कर सकते हैं, एजुकेशन रिलेटेड वीडियो बनाते हैं तो आप एजुकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं, इंटरटेनमेंट बनाते हैं। तो यहाँ पे जिस कैटेगरी का आपका चैनल है उसको आप सिलेक्ट कर लेंगे। मेरा चैनल जैसे टेक्नोलॉजी, साइंस और टेक्नोलॉजी में है, मैं टेक से रिलेटेड आपको बातें बताता हूँ, तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। बाकी यहाँ पे आप वीडियो लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं हिंदी में वीडियो बनाता हूँ तो आप जिस लैंग्वेज में वीडियो बनाते हैं आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर देते हैं हिंदी, तो यहाँ पे मैंने हिंदी सेलेक्ट कर लिया है। अब ये देखिए यहाँ पे आ गया है, ठीक है। तो आप जैसे यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आप description, title and description language भी डाल सकते हैं। अगर आप इंग्लिश में डालते हैं तो इंग्लिश डाल सकते हैं, हिंदी में डालते हैं तो हिंदी। तो मैं अपना हिंदी सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो क्योंकि हिंदी में इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा लोग के पास आपकी वीडियो जाएगी तो हमने हिंदी डाल दिया यहाँ पे। हिंदी डालने के बाद आप दूसरी अब सेटिंग्स में हम चले जाते हैं, ये हो गई है, परमिशंस में चले जाते हैं हम। तो परमिशन में यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे ओनर यहाँ पे मेरा दिखा रहा है, ठीक है। तो ये कुछ सेटिंग्स है जो आपको करनी है और उसके बाद हम इसे सेव कर देते हैं। तो जैसे ही हम इसे सेव कर लेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं अब आपके चैनल की सेटिंग्स हो चुकी है और आपका चैनल अब रेडी है। अब आप इसमें वीडियोस डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इजी है, आपने सीख लिया होगा। तो अब यहाँ पे से आप अपने वीडियोस, मैं अपने चैनल्स में वीडियो डालें, जो भी चीज़ आपको यहाँ पे करनी है आप वो कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास आपकी चैनल का वीडियोस जाएंगी। तो आपका चैनल अब चैनल की सेटिंग होके अब आपका चैनल आपके चैनल की अब पूरी सेटिंग हो चुकी है और आपका चैनल तैयार है। अब आप इसमें अपनी वीडियोस डाल सकते हैं, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास अब ये चैनल की वीडियोस आपकी जाएंगी। तो यही सारी सेटिंग आपको करनी है, जैसे सेम मैंने करी है इसी तरीके से आप सेटिंग कर सकते हैं। आशा करता हूँ इस वीडियो में जो, जो जानकारी मैंने आपको दी है तो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कर सकते हैं जो YouTube में इंटरेस्टेड हैं और वीडियो अपना चैनल बनाना चाहते हैं, तो किस तरह से आप बनाएंगे। तो यही वो तरीके हैं, यही वो सेटिंग है जिसे करके आप अपनी वीडियोस को और अपने चैनल को बना सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें and press the bell icon. Thank you so much for watching.